तो भाई आज जो Monday night raw का शो था वो 2024 का अब तक का सबसे बेस्ट Monday night raw का शो था, क्योंकि भाई आज रॉक ने मार मार कर Cody Rhodes के सर से ब्लड निकाल दिया था और साथ ही साथ CM Punk भी रिटर्न आ चुके हैं आज के Monday night raw पर। तो पूरे शो पर क्या कुछ हुआ ये इस वीडियो में जानते हैं, लेकिन उससे पहले जो भी नए बंदे आए हैं चैनल पर फटाफट से चैनल लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना।
अबे साले।
I means video like करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो मेरी जान। तो सबसे पहले आज के Monday night raw की शुरुआत करते हैं the American Nightmare Cody Rhodes. तो Cody Rhodes रिंग के अंदर आकर बोलते हैं what you wanna talk and about. तो उसके बाद वो Roman reigns के बारे में बोलते हैं कि वो पैट मैकेफी के शो के ऊपर आकर क्या कुछ बोला था मेरे बारे में। Roman reigns ने मुझे एक पॉलिटिशियन भी कहा है। तो उस टाइम पर क्राउड की तरफ से रोमन सक्स के चैंट सुनने को मिल रहे थे। तो Cody Rhodes ने कहा कि मैं रेसलमेनिया के अंदर चैंपियन बनना चाहता हूँ, इसलिए ही मैंने दो नाइट्स के ऊपर फाइट करने का फैसला लिया है। Then वो यहाँ पर बोलते हैं कि मैं रेसलमेनिया के अंदर फाइनल बॉस को हराऊंगा एंड Roman reigns को हराऊंगा, लेकिन इससे पहले वो बात पूरी करते रॉक का थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है। और भाई अनएक्सपेक्टेड के आज Monday night raw के शो के ऊपर रॉक भी थे। और सच में यार आज तो Wwe ने कमाल ही कर दिया रॉक को फेस टू फेस लाकर Cody Rhodes के। तो रॉक सबसे पहले यहाँ पर रिंग के अंदर आकर फेस टू फेस खड़ जाते हैं Cody Rhodes के। और भाई लिटरली यहाँ पर रॉक ने एक भी वर्ड नहीं बोला Cody Rhodes को माइक के ऊपर। क्राउड की तरफ से होली शर्ट्स के चैंट लग रहे थे, this is awesome के चैंट लग रहे थे और CM Punk के भी चैंट्स लग रहे थे। एंड फिर यहाँ पर रॉक Cody Rhodes के पास गए, उनके पास जाकर कोई बात बोली, I don't know के क्या बोला है रॉक ने, क्योंकि भाई किसी को भी नहीं पता वो बात, सिर्फ Cody Rhodes एंड रॉक को ही पता है। Then वहां पर रॉक वहां से हंसकर चले जाते हैं रिंग से। और हमें इसके बाद बैक स्टेज से सेगमेंट दिखाई देता है जहां पर इंटरव्यूअर जो है वो पूछती है रॉक से कि तुमने Cody Rhodes को क्या बोला था। तो रॉक ने कहा कि तुम इसका जवाब Cody Rhodes से ही पूछ लो। Then हमें एक और सेगमेंट दिखाई देता है जहां पर Cody Rhodes से इंटरव्यूअर पूछती है कि रॉक ने तुम्हें क्या कहा था। Then यहाँ पर Cody Rhodes ने कहा कि मैं इसका जवाब नहीं दे सकता, I am sorry. इसके बाद सेगमेंट आता है CM Punk का। तो CM Punk सबसे पहले तो रिंग के अंदर आते हैं, उनको बहुत तगड़ा वाला पॉप मिलता है क्राउड की तरफ से। एंड CM Punk बताते हैं कि मुझसे बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि तुम रेसलमेनिया 40 के अंदर कौन सा रोल करने वाले हो। बहुत सारे लोगों ने मुझे एडवाइस दी है कि तुम होस्ट करो, कमेंटेटर बनो एंड रेफरी बन सकते हो एक स्पेशल मैच के अंदर। इसके बाद CM Punk ने शॉट लिया Roman reigns के ऊपर, जो कि उन्होंने पैट मैकेफी के शो के ऊपर बोला था CM Punk के बारे में। Then यहाँ पर Seth Rollins के बारे में बोला कि हमारी जो स्टोरी है वो अधूरी है। उसके बाद यहाँ पर रॉक के ऊपर भी शॉट लिया कि रॉक की जो आर्म है वो छोटी है बॉक्सिंग करने के लिए। उसके बाद आखिर में यहाँ पर जो है वो Drew McIntyre के ऊपर आ गए थे CM Punk. तो CM Punk ने कहा कि भाई ये बंदा इंटरनेट के ऊपर इतना ज्यादा अपना मुंह चलाता है। और तभी यहाँ पर Drew McIntyre का जो थीम सॉन्ग है वो प्ले होता है। तो Drew McIntyre रिंग साइड पर आ जाते हैं कमेंट्री टेबल के पास। तो यहाँ पर CM Punk बोलते हैं कि भाई इस घटिया सॉन्ग को बंद करो अभी से अभी। तो यहाँ पर Drew McIntyre ने कहा कि मैंने तुम्हारी आर्म को ब्रेक किया था आज से कुछ महीने पहले। तो Drew McIntyre ने यहाँ पर वही वाली टी शर्ट को रिवील किया जिसके अंदर के CM Punk को रोस्ट किया हुआ था। तो CM Punk ने कहा कि भाई तुम वहां खड़े क्या कर रहे हो, तुम सीधा रिंग के अंदर आकर मेरे मुंह के ऊपर बोलो जो भी बोलना है तुम्हें। और भाई CM Punk तो रिंग के अंदर लेट गए। तो वहीं पर Drew McIntyre अनाउंसर टेबल के ऊपर बैठ गए, सेम वैसे ही जैसे CM Punk बैठते हैं। इसके बाद Drew McIntyre बोलते हैं CM Punk को कि मैं हूँ चूजन वन।
और मैंने तुमसे तुम्हारा रेसलमेनिया 40 का जो सपना है वो मैंने छीन लिया है तुमसे। तभी वहां पर सेथ रॉलिंस भी आ जाते हैं और सेथ रॉलिंस यहाँ पर फेस टू फेस खड़ गए थे सीएम पंक के।
हैं।
तो सेथ रॉलिंस ने कहा कि ये मेरा शो है। Then CM Punk ने कहा कि ये मेरी सिटी है। तो सेथ रॉलिंस ने कहा कि चलो ऐसे करो, लोगों से पूछते हैं कि तुम्हें कौन सा रोल मिलना चाहिए रेसलमेनिया 40 के अंदर।
है।
तो जो क्राउड का जो रिएक्शन था वो था एक स्पेशल गेस्ट रेफरी का इन दोनों के मैच के अंदर। लेकिन यहाँ पर सीएम पंक ने रिवील किया कि मैं Seth Rollins versus Drew McIntyre के मैच के अंदर एक स्पेशल गेस्ट कमेंटेटर का काम करने वाला हूं। तो सेथ रॉलिंस ने कहा सीएम पंक को कि भाई मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता कि तुम क्या करने वाले हो रेसलमेनिया 40 के अंदर, तुम मेरे से बस दूर ही रहो।
रहो।
इसके बाद यहाँ पर Drew McIntyre भी रिंग के अंदर आ जाते हैं। Drew McIntyre CM Punk के बारे में शिट टॉक कर रहे होते हैं, तभी सेथ रॉलिंस की तरफ से एक सुपर किक और साथ ही साथ स्टॉम्प देखने को मिल जाता है Drew McIntyre के ऊपर। Then यहाँ पर जो सेथ रॉलिंस है वो चलते बनते हैं बैक स्टेज की ओर। और इसके बाद आज के शो का जो मेन इवेंट था वो था जे उसो वर्सेस शिंसुके नाकामुरा का। तो भाई ये मैच कोई मैच नहीं था, ये मैच सिर्फ इसलिए सेटअप किया गया था ताकि इस मैच के बाद ब्रॉल हो सके।
का।
तो यहाँ पर इस मैच के दौरान Jimmy Uso and Solo Sikoa crowd में से आ जाते हैं and Seth Rollins and Cody Rhodes भी आकर रिंग साइड पर ब्रॉल शुरू कर देते हैं ब्लड लाइन के साथ।
के।
Then यहाँ पर हमें Drew McIntyre देखने को मिलता है जो कि सेथ रॉलिंस के ऊपर अटैक कर देते हैं और इनके बीच यहाँ पर जे उसो सिंपली एक स्पीयर मारकर शिंसुके नाकामुरा को हरा देते हैं। और भाई इस मैच के बाद बैक स्टेज में यहाँ पर Cody Rhodes ब्रॉल कर रहे थे Jimmy Uso and Solo Sikoa के साथ। और तभी वही हमें वहां पर शॉकिंगली एक चीज देखने को मिलती है जो कि था रॉक का अटैक Cody Rhodes के ऊपर। और भाई ये अटैक कोई सिंपल वाला अटैक नहीं था, ये इतना ज्यादा ब्रूटल था कि भाई रॉक ने सबसे पहले तो जो डस्टबिन होता है उसको फेंक कर मारा Cody Rhodes के ऊपर। Then यहाँ पर ये अटैक करते करते पार्किंग एरिया में चल गए थे और यहाँ पर वही Cody Rhodes की लिटरली शर्ट वगैरह सब कुछ फाड़ दी थी। तो वहां पर जो प्रोडक्शन ट्रक होता है उसके बीच कम से कम पांच छह बार Cody Rhodes का फेस मारा था The Rock ने।
थी।
और लिटरली यार यहाँ पर रॉक ने Cody Rhodes के सर से ब्लड भी निकाल दिया था।
ने।
रॉक बोलते हैं कि शिकागो देख लो ये है तुम्हारा हीरो, वर्ल्ड देख लो ये है तुम्हारा हीरो, मामा रोड्स ये है तुम्हारा सन। सच में यार यहाँ पर ना Cody Rhodes को देखकर भाई इतना ज्यादा तरस आ रहा था कि भाई यार कोई तो इस बंदे को बचा लो, क्यों भाई इसको इतना ज्यादा पिटवा रहे हो तुम। और इस तरह से आज के Monday night raw की एंडिंग होती है। तो भाई मुझे तो काफी ज्यादा बढ़िया लगा आज का Monday night raw का शो। मैं तो भाई five out of five rating दूंगा आज के शो को।
को।
बाकी आपको कैसे लगा सभी लोग कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना मुझे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना एंड साथ ही साथ सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब ठोक देना मेरी जान।